लगातार सरकार सड़क सुरक्षा को लेकर जागरूकता अभियान चला रही है, लेकिन इसी बीच एक घटना आपको हम बताने जा रहे हैं जो कि काफ़ी दर्दनाक घटना हुआ है। उसमें लगभग दर्जनों लोग घायल हैं, कई लोगों को इलाज के लिए गोरखपुर रेफर कर दिया गया है। मेरे पीछे तस्वीरें दिख रही हैं, एक गाड़ी दिख रही है आपको, ये ब्रेजा है, उसके बगल में आपको दिखाई दे रहा होगा स्कॉर्पियो है और ठीक इसके पीछे हम एक बाइक दिखाते हैं। ये तीनों गाड़ियाँ मैं इसलिए दिखा रहा हूँ कि ये तीनों गाड़ी आपस में टकरा गई है और इसमें कई लोग घायल हो गए हैं। कई लोग सीरियस हैं जिन्हें गोरखपुर रेफर कर दिया गया है। कुछ लोगों का इलाज GOPALGANJ सदर अस्पताल के इमरजेंसी वार्ड में चल रहा है। पहले गाड़ी की तस्वीर दिखाते हैं और जो घटना है वो यादवपुर थाना क्षेत्र के मंगलपुर पुल के समीप में हुई है। स्थानीय लोग ये बता रहे हैं कि काफ़ी तेज़ गति में स्कॉर्पियो आ रही थी, तभी अचानक उसका कोई टायर फट गया जिसकी वजह से वो बाइक पे पलट गई और बाइक पे जब पलटी तो दूसरी दिशा से एक कार जा रही थी, वो भी उसमें टकरा गई। यानी ये तीनों गाड़ियाँ जो हैं एक दूसरे में टकरा गई और इसमें कई लोग घायल हो गए। आप गाड़ियों की तस्वीर जो गाड़ी है लगी हुई है वो देख रहे हैं कि देखिए किस तरह से डैमेज हो गई है। पीछे का चक्का देखिए रिंग तक जो है वो टेढ़ा हो गया है। इसमें इसको देखकर आपको समझ में आ रहा होगा कि कितनी दर्दनाक ये हादसा हुआ है। और ये गेट है, ज़रा देखिए
कान, नाक एवं गला की समस्या से है परेशान तो डॉक्टर अभिषेक कुमार है बेहतर समाधान। ईएनटी सर्जन डॉक्टर अभिषेक कुमार नई तकनीक से दे रहे हैं बेहतरीन सेवाएँ। संपर्क करें दवाई वाला मेडिकल डॉक्टर कौशल्या चौक से 10 मीटर पश्चिम, थावे रोड, GOPALGANJ.
कि इस गेट की क्या हालात है। ऊपर से जो खुलता है वो मुड़कर नीचे की तरफ आ गया है। ये कितना दर्दनाक हादसा हुआ है, इस तस्वीरों को देखकर आप समझ रहे होंगे। साफ तौर पर देखिए कि ये जो स्कॉर्पियो है पलट गई है और पीछे की तस्वीरें देखिए आपको दिखाते हैं। ये पूरी तस्वीर हम इसलिए आपको दिखा रहे हैं कि आप जब गाड़ी चलाते हैं तो थोड़ा नियंत्रित होकर चलाएं, अनियंत्रित न चलाएं। कभी भी कोई हादसा, कोई शायद शादी विवाह या कुछ पार्टी फंक्शन से ये लोग आ रहे थे। देखिए मिठाई अभी भी बिखरा हुआ है पीछे और कई लोग जो है घायल। पीछे का दूसरा चक्का भी देखिए किस तरह से जो है पूरा ब्लास्ट कर गया है और इसका रिंग तक देखिए एक एक जो रिंग है वो चारों तरफ से मुड़ गया है। यानी इतना दर्दनाक हादसा हुआ है कि गाड़ी की एक एक पार्ट्स जो है वो किस तरह से क्षतिग्रस्त हो गई है। ये बाइक जो है इसी बाइक पर वो पलट गई थी, हालांकि बाइक चालक भी घायल है, उसे भी इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती कराया गया। और यही वो कार है, जब वो पलटी तब ये क्रॉस कर रही थी और उसी बीच में इसकी चपेट में आ गई। ज़रा देखिए कि इस पर भी कितना ज़बरदस्त टक्कर हुआ है और ये भी इसमें भी सवार जो लोग थे वो भी घायल बताए जा रहे हैं। तस्वीरें जो हैं पूरा देख लीजिए कि यादवपुर थाना वहाँ तुरंत पहुँची है, उसके बाद इन वाहनों को लाकर स्टोर किया गया, यानी रखा गया है। अब जो घायल हैं उनका इलाज चल रहा है। हालांकि वो लोग सभी लोग पूर्वी चंपारण के बताए जा रहे हैं, पूर्वी चंपारण की तरफ से GOPALGANJ आ रहे थे तभी यह बड़ा हादसा हुआ है। फिलहाल इन तस्वीरों को हम आपको यादवपुर से दिखा रहे हैं, मंगलपुर पुल के पास से, इसलिए दिखा रहे हैं कि आप जब भी गाड़ी चलाएं तो सतर्क होकर चलाएं और जो इतनी रफ्तार में नहीं चलाएं कि कोई हादसा हो जाए। इसलिए देखिए कि उसकी रफ्तार इतनी ज़्यादा थी कि टायर ब्लास्ट हुआ और ब्लास्ट होते ही गाड़ी पलटी और पलटने के बाद जब टकराई तो देखिए क्या स्थिति हो गई। इसमें जितने लोग सवार थे, बच्चे भी थे, महिलाएं भी थीं और जेंट्स भी थे, तो वो सभी लोग जो है घायल हो गए। तो हालात जो है आप साफ तौर पर देख रहे हैं। मैं कहने का मकसद ये है कि आप लोग जब भी गाड़ी चलाएं तो सीट बेल्ट ज़रूर लगाएं, चूँकि बिहार सरकार लगातार अवेयरनेस चला रही है कि इस तरह की घटनाओं से कैसे बचा जाए। लगातार पुलिस भी है वो जागरूक कर रही है कि लोगों को इन सब घटनाओं से कैसे बचाया जाए। तो ज़रूरी ये है कि आपको अपनी रफ्तार को लिमिट में रख के चलाना है ताकि आप भी सुरक्षित रहें, परिवार भी सुरक्षित रहे। जिस तरह से ये घटना हुई है, घटना अपने आप में एक बहुत दर्दनाक घटना है, कई लोग घायल हो गए हैं। फिलहाल सभी लोगों का इलाज जो है वो चल रहा है, पुलिस पूरे मामले की छानबीन में जुटी हुई है।
लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।